हलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल सोच पर परहार में मैं हूँ सनी शर्मा और आज फिर से हम बात करने वाले हैं एक बहुत important legal मुद्दे पे वो यह है कि यदि कोई आपके खिलाफ जूटी FIR ये report दर्ज कराता है तो आपके पास उसके लिए क्या remedy होगी तो दोस्तों यहां सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि जब कोई आपके खिलाफ जूटी FIR दर्ज करवाता है तो उसके पीछे उसका कोई ना कोई मोटो होता है अब ये मोटो क्या हो सकता है ये मोटो ये हो सकता है कि वो आपसे रंजिश रखता है आपको किसी तरह से फसाना च चाहता है या फिर आपकी repetition खराब करना चाहता है इन में से कोई एक मनशा इसके पीछे होती है तो दोस्तों आज इसके वीडियो में हम यही बात करने आज के इस legal topic को दोस्तों मेरी हमेशा यह कोशिश होती है कि मैं जो भी information आपके लिए लेकि हाँ उसमें legal शब्दों का कम से कम यूज करूँ और जो अपनी language है वो बहुत simple रखूँ ताकि आपको कोई confusion न रह जाए तो अब हम बात कर रहे थे FIR की अगर कोई आपके खिलाब जूटी FIR दर्च करता है तो यहाँ पर सबसे पहले आपको यह समझना जरूरी है कि जो crime होते हैं वो दो तरह के होते हैं एक होता है cognizable और एक offense होता है non-cognizable तो जो cognizable offense होते हैं वो serious type के crime होते हैं और उनमें जो police होती है वो आपको बिना warrant के ग तो आपको गिरफतार नहीं कर सकती है कि police को warrant चाहिए होगा तभी वो आपको गिरफतार कर सकती है और यह serious type के crime नहीं होते हैं तो दोस्तों सबसे पहले अगर आपके खिलाफ कोई छूटी FIR दर्च जाती है तो जो पहली remedy आपके पास available है वो यह है कि जब आपको police सुचित क जाना है आपको डरना नहीं है आपको police से भागना नहीं है क्योंकि जब आपने कोई crime नहीं किया तो सबसे पहली बात यह है कि आप confident रहिए अपना confidence मत गिरने दीजे और आप सीधा police के बुलाने पर ठाने जाए और वहाँ जाकर अपनी पूरी बात बिलकुल confidence के साथ आपक conduct किया था तो आप police को बताईए कि इसने गलत information आपको दी है इस तारीक पे और इस समय मैं इस जगह पे नहीं था किसी दूसरी जगह पे था obviously आप पहीना कहीं तो उस समय रहे होंगे और अगर आपके पास उसका को evidence भी है तो बहुत अच्छी बात है वो भी आप police के सामने रख दीजिए बाकिया police को ये भी कह सकते है कि आपकी mobile location trace करके पता चला जा सकता है कि उस समय पर आप कहा थे कुल विलाके बात यह है कि आपको police को convince करना है घवराना बिल्कुल नहीं है अगर अपराद ऐसा है जिसमें सजा 7 साल से कम है तो ऐसे अपराद में police आपको गिरफतार तो करने ही सकती तो इसलिए आपको बिल्कुल निडर होकर police के सामने अपनी सारी बात रखनी है और कोश या अपने किसी मित्र को या फिर अपने वकील को यानि कि किसी अन्य परसन को आप मीडियेटर बना के police के पास भेज सकते हैं और वो उसी तरह से police को बताएगा कि आपके खिलाफ गलत F.I.R. दर्श कराए गई है और आपसे वो वेक्ति रंजे शकता था इस कारण से F.I.R. इस हो जाती है तो police को ऐसे में उस वेक्ति के खिलाफ दो section के अंतरगत कारवाई करने का अधिकार है जिसने आपके खिलाफ जूटी F.I.R. दर्श की है सबसे पहले police के पास ये power है कि वो section 182 IPC के अंतरगत उस वेक्ति पर कारवाई कर सकती है section 182 IPC ये कहता है कि यदि कोई वेक्ति किसी भी police अधिकारी को किसी वेक्ति के खिलाफ जूटी सुचना इस उदेश्य से देता है कि उसमें उसका कुछ फायदा हो और जिसके खिलाफ जूटी सुचना दे रहा है उसका किसी भी प्रकार से कोई नुकसान हो जाए तो ऐसे में police section 182 IPC के अंतरगत उस वेक् में उस वेक्ति के खिलाफ कारेवाई कर सकती है जिसने आपके खिलाफ जूटी FIA दर्ज कराई है section 211 of IPCA कहती है कि अगर आपको छती पहुंचाने के उद्दिश्य से कोई भी वेक्ति गलत complaint दर्ज करवाता है तो ऐसे case में उस वेक्ति पर कारेवाई की जा सकती है और उसक और section 211 of IPCA के अंतरगत कारेवाई की जा सकती है आप जूटी FIA दर्ज कराने वाले वेक्ति के खिलाफ section 250 clause 2 CRPC के अंतरगत भी जा सकते हैं और उससे compensation का claim कर सकते हैं यह जो compensation होता है कोट यह देखती है कि जूटी FIA से आपको कितना नुकसान हुआ, कितनी छती हुई, अब पर नुकसान कैसा भी हो सकता है, आपके मान का नुकसान हो सकता है, यह आपका आर्थिक नुकसान हो सकता है, यह किसी और प्रकार का नुकसान हो सकता है, तो यह court की power होती है, जितना court जरूरी समझें, उतना आपको compensation देने के लिए उस वेक्ति को order किया जा सकता है, अब यह तो इसमें सबसे पहले आप ये कर सकते हैं कि आप SP को एक लेटर लिख सकते हैं जिसमें आप पूरा मामला बताएंगे, सारी बात अपनी करेंगे, अपना पक्स रखेंगे और बताएंगे कि आपके खिलाफे जूटी FIR दर्ज कर दी गई है, या फिर अगर आपको डाउट है क कि वहाँ की problem को solve नहीं होगा, तो आप सीधा इसके लिए High Court Under Section 482 CRPC में जा सकते हैं, यहाँ पर High Court को special power होती है और वो इस FIR को cancel कर सकती है, लेकिन उसके लिए आपको पूरे evidence देने होंगे, High Court को संतुष्ट करना होगा कि आपके खिलाफ जो FIR दर्ज की गई है, वो गलत है, अगर court संतुष्ट हो जाती है, तो High Court SEFIR को cancel कर देती है, और आप उस मुकदमे से तुरंत मुक्त हो जाते हैं, लेकिन अगर आप ये साबित नहीं कर पाते हैं, तो फिर High Court आपकी application को खारीज कर देती है, और फिर उसके बाद आपके पूर चार्ज बनता है, और फिर चो case ह होता है, वो चलता है, अगर ऐसा हो जाता है, तो High Court से उस application के खारीज होने के बाद, आप Supreme Court में भी application दे सकते हैं, और यहाँ पर ध्यान रखने की बात यह है, कि यदि आपके खिलाफ UTIFIR दर्ज हो गई है, और आपने section 482 CRPC की application High Court में फाइल की हुई है, तो जब तक आपक application High Court में pending रहेगी, फाइनल डिसीजन उस पर नहीं आ जाता, तब तक ना तो पुलिस आपको गिरफतार कर सकती है, और ना ही आपके उपर कोई कारवाई की जा सकती है, तो बात करते हैं तीसरे पहलो की, जब पुलिस भी आपसे convince नहीं हुई, और उन्होंने आपके खिलाफ जोटी अफाय अर्दर्ज कर ली, उसके बाद आप High Court में गए, 4802 CRPC में और वहाँ पे भी आपकी application खारीज हो गई, और आपकी उपर मुकदमा चलने लगा, तो अब इसके बाद एक और option आपके पास होता है, वो option यह होता है कि जब charge बनता है, तो charge के time पर, charge पर बहस होती है, वहाँ पे आप अपने सारे evidence जो भी आपके पास है, court के सामने रख सकते हैं, और court को बता सकते हैं, कि यह मामला आपके उपर गलत दर्ज हुआ है, यगर उस stage पे भी court संतुष्ट हो जाती है, तो वह आपको उस charge से मुक्त कर सकती है, उस FIR से मुक्त कर सकती है, और वो बचाओ कर सकते हैं, तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, तो आप इसे लाइक कीजिए, और जादे से यादा आगे शेयर कीजिए, थेंक यू